तो चलिए आज समझते हैं कि एक कमपास, मैगनेटिक कमपास किस तरीके से काम करता है और इसका क्या यूज होता है? मैगनेटिक कमपास हमको डाइरेक्शन बताता है, यानि कि डाइरेक्शन किस तरीके से बताता है और ओ कैसे काम करता है? यह उसी को हम समझते हैं, एक activity के द्वारा तो हमारे पास हमने यहाँ पानी ले रखा है और इसमें हम क्या करते हैं, एक थर्मा कोल का यह टुकड़ा डाल दिया है अब इसके उपर हम एक हम magnet रख देते हैं तो देखिए क्या होता है, हम जैसे ही इस पर magnet को रखा हमने balance कर देते हैं, तो यह अपने हिसाब से align हो जाती है अब यह हमने एक compass ले रखा है, mobile में तो आप देख सकते हैं, इसका north और इसका north, same direction में इसको अब जिस्टरब कर दें, तो देखिए, वो फिर अपने आपको align कर लेता है, एर्थ की magnetic field के according, एर्थ का जो north direction है, उधर इसका north pole रहेगा और south direction में south pole